नमस्ते एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? आप सभी का स्वागत है रक्षा आरजू की रसोई में। आज मैं आप लोगों के लिए एक फिर नई रेसिपी के साथ हाजिर हूँ। यह रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑन करें। आज मैं रायते की रेसिपी लेकर आई हूँ। इस रायते को मैं आज फूल मखाना से बनाने वाली हूँ। इसमें हम कोई भी तड़का नहीं लगाएंगे। यह घर का बना हुआ दही है। इसको हम थोड़ी दो मिनट मिक्सर से फेंट कर इसको चिकना करेंगे। बहुत ही सिंपल आसान तरीके से इसको आज मैं बनाऊंगी, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखें। यह मखाना है, इनको हम थोड़ी रोस्ट करेंगे गैस पर इस तरह से। इसको हम दो मिनट रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने से मखाना है जो थोड़ी कुरकुरे से हो जाएंगे, तो इसको जब हम दही में डालेंगे तो बहुत ही अच्छे से दही को यह सोख लेंगे। बहुत ही टेस्टी मखाने का रायता बनकर तैयार होने वाला है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखें। मखाने को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। यह अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, बहुत ही अच्छे से कुरकुरे हो चुके हैं। तो जो दही मैंने फेंट कर रखा था, इसमें हम कुछ मसाले मिलाएंगे। इसमें सबसे पहले मैंने यहाँ आधी टीस्पून भर के धनिया पाउडर डाला है, आधी टीस्पून मिर्ची पाउडर, आधी टीस्पून गरम मसाला। अब इसमें हल्दी नहीं डालनी है क्योंकि मैं इसमें तड़का नहीं लगाऊंगी। एक हरी मिर्च के छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए थे, उसको भी हम डाल देंगे। थोड़ी सी कटी हुई धनिया, धनिया की जगह पर आप लोग पुदीना भी डाल सकते हो, उसका भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब जो मखाना रोस्ट करके रखे थे उनको भी इसमें डालकर अच्छे से मिलाएंगे। देख सकते हैं बहुत ही सिंपल रेसिपी है। यह जितना अच्छा देखने में लगता है, खाने में तो उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। इस इस रायते को आप पूड़ी, चावल या पराठे के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। और ना तो इसमें बनाने में कोई झंझट है, बहुत ही झटपट बनने वाली यह रेसिपी है। अब इसको हम दो मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं। इससे क्या होगा, मखाना अच्छे से फूल जाएंगे। दो मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं दही की क्वांटिटी कम हो चुकी है। कम इसलिए हो चुकी है क्योंकि जो मखाने हैं उनके अंदर बहुत ही अच्छे से दही एब्जॉर्ब हो चुका है। अब इसमें मैंने आधी टीस्पून टेस्टी नमक डाला है, आधी टीस्पून काला नमक डाला है। फ्लेवर के लिए यहाँ मैं थोड़ा सा मैगी मसाला डाल रही हूँ। पास्ता मसाला, मैगी मसाला आपके पास जो भी हो वो आप डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब हमारा रायता बिल्कुल बनकर तैयार है। आप देखिए मखाने कितने अच्छे से दही को सोख कर चुके हैं और बहुत ही फूल चुके हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करें। Thank you.